ये है question number three. Question number three में कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि f x is equals to x bracket में दिया हुआ है, द्वारा प्रदत्त महत्वपूर्ण पूर्णांक फलन f such that r tends to R ना तो एकाकी है और ना ही आच्छादक है, जहां x x से कम या उसके बराबर महत्वपूर्ण पूर्णांक को दिखाता है। ठीक है, इसमें ये जो रियल नंबर का Function दिया हुआ है, रियल नंबर का रियल नंबर में फलन f, ये एकाकी भी नहीं है और आच्छादक भी नहीं, ये आपको दिखाना है। तो सबसे पहले तो रियल नंबर, रियल नंबर का सेट बनाएंगे, समझेंगे, डायग्राम की मदद से समझने में आसानी रहती है। तो सबसे पहले हम डायग्राम बनाते हैं। ठीक है, अब ये रियल नंबर है तो इसमें कौन कौन से नंबर आएंगे, अभी मैंने पहले भी आपको कई बार बता, बताया है और बता चुकी हूँ। तो ये रियल नंबर हो गया, ये भी सेट रियल नंबर हो गया। एफ रिलेशन कैसा है, आर का आर में है, नोट कर लेंगे इसे, f such that r tends to R. ठीक है, इसके बीच में जो संबंध है ये, ये हो गया Function एफ। इसमें नंबर कौन कौन से आएंगे, वही जो मैंने बताया था, वन टू, रियल नंबर कौन कौन से होते हैं, थ्री है, माइनस वन भी होगा, माइनस टू भी होगा, वन पॉइंट टू भी होगा, और क्या होगा, माइनस फोर भी होगा। जो भी चीजें हैं सब सारे नंबर होंगे, ऐसे इसमें भी होंगे one two three, minus one, minus two, one point two, minus one point two, ऐसे नंबर होंगे। अब इसमें पहला आपको प्रूफ करना है, और फलन कैसा दिया हुआ है, फलन आपका दिया है एफ एक्स इक्वल्स टू ये एक्स दिया हुआ है। ये क्या है, प्रदत्त महत्व महत्तम पूर्णांक फलन। महत्तम पूर्णांक फलन सबसे पहले आप समझिए क्या होता है। महत्तम पूर्णांक फलन का मतलब ऐसे Function जो कि अपने निकटतम महत्तम पूर्णांक के बराबर हो। अब देखें ना, रियल नंबर है ना, तो इसमें पॉइंट वाले नंबर भी हैं, ऋणात्मक, ऋणात्मक संख्याएं भी हैं। तो इस टाइप से कोई भी दो नंबर मान के चलेंगे। नंबर मानते हैं तो ज्यादा आसानी रहेगी आपको समझने में। जैसे कि हम मान लेते हैं, कोई एक ले लेते हैं, इसमें एक और नंबर लेना पड़ेगा क्योंकि दो नंबर है ना, तो मान लीजिए 2.3 ले ले रहे हैं, ठीक है, ऐसे ही 2.4 ले ले रहे हैं, 2.5 ले ले रहे हैं, इसमें भी वो सारी संख्याएं होंगी, 2.3 होंगी, 2.4 भी होगा, 2.5 भी होगा, सारे ही नंबर होंगे जब रियल नंबर है तो। तो किन्हीं दो नंबरों के लिए ले ले रहे हैं, तो जैसे कि ये आ, कोई भी Function है एफ 2.3 के लिए ले लेते हैं, ठीक है। तो एफ 2.3 का महत्तम पूर्णांक फलन क्या होगा, जो नंबर आएगा वो नंबर क्या होगा, इसको पहले समझिए, तब आप आगे समझ पाएंगे। एफ 2.3 का मतलब ये हुआ, इसके निकटतम 2.3 के निकटतम पूर्णांक नंबर कौन सा होगा, 2.3 के निकटतम पूर्णांक नंबर तो 2.3 में पूर्णांक क्या है? 2 है, और निकटतम जो पूर्णांक है 2.3 का वो क्या है? 2 है। समझ में आ रहा है? इसी तरीके से दूसरा Function यदि हम लेते हैं एफ 2.4 लेते हैं, तो इसका निकटतम पूर्णांक क्या होगा? 2.4 का जो पूर्णांक है वो 2 है, और 2.4 का निकटतम पूर्णांक जो होगा वो क्या होगा? वो भी 2 होगा। तो जब ये दो नंबर इस प्रकार हो, f two point three is equals to और f two point four is equals to two, तो यदि हम मान के चलें, Function को लेके चलते हैं, इम्प्लाइज that दोनों मान बराबर आ गए, f two point three that equals to क्या हो गया? एफ टू पॉइंट फोर। यहाँ से देखिए दोनों मान बराबर है ना, दोनों ही दो के बराबर हैं, तो ये ले लिया हमने। लेकिन जब ऐसा है तो क्या होगा, लेकिन हम कह सकते हैं कि जब ऐसा ये मान तो बराबर है, लेकिन 2.3 जो है, ये नंबर x की जो वैल्यू है 2.3, ये इस y की वैल्यू के बराबर क्या है, है या नहीं है? नहीं है ना, तो ये डज not equals to हो जाएगा। तो ये कंडीशन हो गया कि x की जो वैल्यू है वो आपस में इक्वल नहीं है। तो ये क्या इंप्लाइज करता है? इंप्लाइज that ये जो Function f है, ये Function f क्या है, एकाकी फलन नहीं है। यही आपको एकाकी में प्रूफ करना था। अब आगे प्रूफ करना है कि ये जो Function f है वो आच्छादक भी नहीं है। आच्छादक के लिए देखिए, फिर लिखेंगे आच्छादक के लिए, यहाँ एकाकी नहीं लिखा है, मैं आपको महत्तम फलन समझाने लग गई थी, हेडिंग दे लीजिएगा एकाकी, ठीक है। महत्तम पूर्णांक फलन समझाने में वो मिस कर गई मैं। आच्छादक फलन, आच्छादक के लिए मैंने आपको बताया था कि दूसरा वाला जो सेट है, जो प्रतिबिंब जिसमें प्रतिबिंब का जो सेट है, उसमें कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं होना चाहिए जो कि ए के एलिमेंट से संबंधित ना हो या उसका प्रतिबिंब ना हो। अब आप देख रहे होंगे कि ये Function कैसा है आपके पास, एफ एक्स, ये है महत्तम पूर्णांक फलन, ठीक है। महत्तम पूर्णांक फलन है तो इसका मतलब क्या है कि ये जो है हमेशा क्या होगा, प्रदत्त महत्तम पूर्णांक फलन है ना, तो हमेशा जो इसकी वैल्यू आएगी एफ एक्स की वो हमेशा ही एक पूर्णांक आएगी। जैसे अभी आपने यहाँ देखा है एक पूर्णांक होगा, ठीक है। तो क्या कोई नंबर ऐसा हम ले लें कि आ, कोई भी नंबर इसमें देखिए जैसे 2.3 है या 1.2 है, कोई भी नंबर है 1.2 ही ले लीजिए, कोई नंबर 1.2 है तो क्या पूर्णांक x की वैल्यू यदि हम 1.2 लेते हैं, f 1.2 लेते हैं, तो क्या ये जो x की वैल्यू है वो पूर्णांक होगा? नहीं होगा ना, कभी भी नहीं होगा। हमेशा एक पूर्णांक है ना, तो ये 1.2 यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग 1.2 क्या है, पूर्णांक नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा हमारा। तो हम इसको लिख सकते हैं कि किसी भी नंबर x के लिए x belongs to R का अस्तित्व ही नहीं है जो कि इस प्रकार का हो कि इस प्रकार का हो कि function f x is equals to mod x is equals to one point two. ये महत्तम पूर्णांक क्या है, पूर्णांक नहीं है, सॉरी नहीं है। ठीक है, तो जब ऐसा नहीं है तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये Function जो f है वो आच्छादक फलन नहीं है। और यही आपको क्वेश्चन में प्रूफ करना था कि Function f जो है वो एक भी नहीं है और आच्छादक भी नहीं है, यही आपको प्रूफ करना था, तो हम इसको लिख देंगे इति सिद्धम।